देश छोड़ने से दूर नहीं होगी नफरत, RJD नेता के बयान पर फारूक का बयान। सिद्दीकी ने कहा था भारत अब रहने लायक नहीं। Farooq Abdullah के निशाने पर केंद्र की मोदी सरकार। RJD नेता के बयान पर घमासान, कहा हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री Farooq Abdullah ने RJD नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी के बयान पर प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि देश जरूर मुश्किल से गुजर रहा है, नफरतें बढ़ गई है, लेकिन देश छोड़ने से नफरतें दूर नहीं होगी। देश में रहकर आपको इस आग को खत्म करना है। सभी लोग खराब नहीं है, अच्छे लोगों की भी बहुत बड़ी संख्या है। सबसे पहले जान लेते हैं सिद्दीकी का बयान। आरजेडी के सीनियर लीडर अब्दुल बारी सिद्दीकी ने 10-12 दिन पहले पटना में आयोजित एक कार्यक्रम में मुसलमानों के भारत में रहने की परिस्थिति पर सवाल उठाया था। उन्होंने कहा था कि मेरा बेटा हार्वर्ड में पढ़ रहा है, बेटी लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पास आउट है। सिद्दीकी ने कहा, हमने अपने बेटा बेटी को कहा है कि नौकरी उधर ही कर लो, सिटीजनशिप भी वहां मिले तो ले लो। अब इंडिया में माहौल नहीं रह गया है, तुम लोग झेल पाओगे कि नहीं झेल पाओगे? आप समझिए कि कितनी तकलीफ के साथ अपने बच्चों को मैंने ये बातें कही है कि अपनी मातृभूमि को छोड़ दो, ऐसा समय आ गया है। वहीं Farooq Abdullah ने कहा कि शाहरुख खान की नई फिल्म पठान में भगवा रंग के कपड़े पहनने पर विवाद छिड़ गया है। क्या इसका मतलब यह है कि भगवा हिंदुओं का है और हरा मुसलमानों का है? यह क्या है? गायें हिंदुओं की है और बैल मुसलमानों का। उन्होंने कहा कि अगर इस देश को बचाना है तो मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो या ईसाई हो, हम सबको भाईचारे के साथ रहना होगा। राम राज्य यही था कि सब बराबर हैं, कोई भी देश का आदमी पीछे रह जाए तो देश मजबूत नहीं हो सकता। वहीं Farooq Abdullah ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। जम्मू कश्मीर के तीन बार मुख्यमंत्री रहे Farooq Abdullah ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने कहा था कि जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने से आतंकवाद खत्म हो जाएगा। इसे हटाए हुए कितने साल हो गए हैं? क्या घाटी में आतंकवाद खत्म हो गया है? इससे पहले Farooq Abdullah ने चीन को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि यह उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है, हमने चूड़ियां नहीं पहनी हुई है, चीन को उसकी भाषा में जवाब दिया जाएगा। बता दें कि 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में चीन और भारतीय सेना के बीच हिंसक झड़प हुई थी। आरजेडी के प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी के एक बयान के बाद बिहार में एक बार फिर से सियासी घमासान शुरू हो गया है। भाजपा के नेता आरजेडी को हिंदू विरोधी बताकर उन्हें पाकिस्तान चले जाने की सलाह दे रहे हैं। इस पर अब्दुल बारी सिद्दीकी ने कहा कि पाकिस्तान में तुम्हारे बाप दादा होंगे, मेरे नहीं। हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं है। वहीं जेडीयू ने RJD नेता के इस बयान से खुद को अलग कर लिया है।
दोस्तों, अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो यहाँ क्लिक करके फॉलो करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें। अगर दोस्तों आप यह हमारी वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो कृपया करके इस लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें।